Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट विकी। दोस्तों मैं हूं मेरे गांव में और गांव में यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त माहौल है सब तरफ। मेरे घर पे एक ट्रेडिशनल चूल्हा है, मेरे सेकेंडरी घर पे एक ट्रेडिशनल चूल्हा है जो कि बहुत ही हानिकारक और बहुत ही डेंजरस है आपके लिए। तो ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, मैं आपको अब शॉर्ट में एक्सप्लेन करना चाहूँगा। सबसे पहले तो दोस्तों चूल्हे में कोई प्रॉब्लम नहीं है, चूल्हे का खाना भी बहुत ही ज़बरदस्त होता है, लेकिन इसमें से जो निकलने वाला धुआं है वो काफ़ी हानिकारक होता है और उसकी वजह से हर साल चार से पाँच लाख लोग मारे जाते हैं। कैंसर, एस्थमा और इसकी वजह से आपके फेफड़े खराब हो सकते हैं, जैसे कि सिगरेट पीने की वजह से होते हैं। ये सिगरेट की जैसे ही धुआं होता है, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड का कंटेंट इसमें ज़्यादा होता है, ओके, तो आपके लिए हानिकारक है। तो दोस्तों इसके ऊपर अभी सॉल्यूशन क्या है, तो सॉल्यूशन बताने से पहले दोस्तों हम लोग प्रॉब्लम को फिगर आउट करते हैं कि क्यों प्रॉब्लम हो रहा है। सबसे पहले तो आपको पता होगा कि जो आग होती है उसको सुलगने के लिए या फिर सुलगते रहने के लिए उसको ऑक्सीजन की जरूरत होती है। ऑक्सीजन कहाँ पर होता है? एयर में। तो दोस्तों जितनी एयर की क्वांटिटी बढ़ेगी उतनी ऑक्सीजन की क्वांटिटी भी बढ़ेगी और उसकी वजह से धुआं निकलना एक्चुअली कम होगा और कंबशन जो है, ये पूरा प्रोसेस जो है वो पूरा होगा अच्छी तरीके से। इसीलिए दोस्तों मार्केट में बहुत सारे ऐसे चूल्हे आ गए हैं, इंप्रूव्ड बायोमास चूल्हा जिसको हम लोग बोलते हैं, जिसकी वजह से कुकिंग भी फास्ट होती है और इसके साथ में धुआं भी 90% तक कम हो जाता है। और एक्चुअली ये फैक्चुअल चीज़ है, मैंने खुद ट्राई करके देखी है। तो दोस्तों अगर आपके भी घर पे यहाँ पर ऐसा चूल्हा है तो आप डेफिनेटली ये नए वाले चूल्हे में इन्वेस्ट कर सकते हो। ऐसे ही दोस्तों एक मेरे, मेरे पास एक मॉडल है, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो दोस्तों ये है सारथी का बायोफ्लेम बायोमास चूल्हा और जैसे कि आप देख सकते हो कि ये वाला जो चूल्हा है वो फिक्स है, लेकिन ये वाला अभी इतना हल्का है, लाइक एक डेढ़ किलो का वेट होगा और इसको आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो, कहीं पर भी लगा सकते हो, मतलब आपको फिक्स करने की जरूरत नहीं है, किधर भी आप लेके जा सकते हो। और दोस्तों इसमें एक खासियत ऐसी है कि नीचे ना यहाँ पर ब्लोअर लगा हुआ है, तो ब्लोअर लगा होने की वजह से एयर की जो मात्रा है वो चूल्हे में ज़्यादा जाती है और उसकी वजह से ही जो कंबशन है वो फास्ट हो जाता है। दोस्तों ये जो बायोफ्लेम का चूल्हा है ये अमेजोन पे अवेलेबल है और इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा, वहां से आप डेफिनेटली इसको चेकआउट कर सकते हो। चलिए दोस्तों अभी हम लोग करते हैं इसका अनबॉक्सिंग और इसके ऊपर हम लोग चाय भी बनाएंगे। दोस्तों ये है बायोफ्लेम का एक्सेल चूल्हा। इसमें दोस्तों 60% तक टाइम सेव होता है, जैसे मैंने पहले बताया 90% स्मोक कम होता है। स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, आयरन का नहीं बना हुआ है, इसकी वजह से काफ़ी पोर्टेबल और एकदम हल्का है। एक से डेढ़ किलो इसका वेट होगा शायद, और 50% लेस कंज्यूम करता है as compare to natural draft चूल्हा। ओके, तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि क्या क्या है इसके अंदर। सबसे पहले तो ये बहुत ही अच्छा गाइड दिया है उन लोगों ने और कौन से कौन से अलग मॉडल अवेलेबल है उनके लिए वो भी है। इससे दोस्तों एक बड़ा वाला मॉडल भी आता है जो कि कमर्शियली जो लोग मतलब रेडी लगाते हैं, वड़ा पाव का रेडी या फिर कुछ भी मतलब भजिया वगैरह वो टाइप में, तो उसके लिए यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है। तो ये किसी के पास अगर होगा तो आप उसके साथ में शेयर भी कर सकते हो, इससे बड़ा वाला मॉडल। अब दोस्तों ये तीन महीने की वारंटी के साथ आता है, ये इसका वारंटी कार्ड है। उसके बाद में ये है ऑपरेटिंग मैनुअल, कैसे चालू करना है, इसकी आपको कुछ ज़रूरत नहीं है, एक्चुअली मैं आपको बता दूंगा कैसे करना है ये। अब दोस्तों ये एक फोर्स ड्राफ्ट चूल्हा है, नीचे यहाँ पर ब्लोअर लगा हुआ है, तो ब्लोअर को ऑपरेट करने के लिए इन्होंने यहाँ पर ये वायर दी हुई है, ओके। तो ये जो पूरा जो मॉडल है वो चलता है फाइव वोल्ट पर, मतलब जो हम लोग मोबाइल का चार्जर है ना वो लगा के इसको आराम से ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इधर U S B A type का पोर्ट है, मतलब जो आपके चार्जर है मोबाइल का उसमें ये जाएगा, और दूसरी तरफ यहाँ पर ये एडेप्टर का पोर्ट है जो कि नीचे लगेगा, ओके। तो इसके अलावा दोस्तों आप इसको सोलर पैनल से भी चार्ज कर सकते हो अगर आपके पास सिक्स वोल्ट या नाइन वोल्ट का सोलर पैनल होगा। उसके बाद में ड्राई सेल से भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, और अगर आपके पास पावर बैंक भी होगा तो इसको भी आराम से आप इसके साथ में यूज़ कर सकते हो, ताकि आप कहीं पर भी इसको पोर्टेबिलिटी करके लेके जा सकते हो, ओके। यहाँ पे दोस्तों उठाने के लिए हैंडल दिया हुआ है, और यहाँ पर ये लेग्स भी होते हैं इसके, तो ये इसके चार लेग्स है, ठीक है। इसके अंदर अंदर एक वेसल है, बाहर एक वेसल है, नीचे यहाँ पर ब्लोअर लगा हुआ है, इसके नीचे यहाँ पे BIOFLAME का स्टिकर है, और यहाँ पर एक कंट्रोल का स्टोव है, ओके। कंट्रोल है यहाँ पर आप देख सकते हो, तो लो और हाई, तो इससे आपका जो ब्लोअर का स्पीड है वो कंट्रोल होगा, और यहाँ पर ये एडेप्टर लगेगा, ओके। एडेप्टर को इस तरह से ऐसे लगाना है यहाँ पर, और दूसरा जो इसका सिरा है वो जाएगा आपके पावर बैंक में या फिर आपके मोबाइल के चार्जर में। अब दोस्तों इसके फीचर्स कुछ ऐसे है कि अगर आपने इसमें एक किलो लकड़ा डाल दिया सूखा वाला तो ये एक घंटे तक चलेगा। तो इसीलिए आपका जो कुकिंग का टाइम है उस हिसाब से आपको इसको इसके अंदर लकड़ा डालना है, ओके। अगर आपको पानी गर्म करना है तो बस 200 ग्राम में हो जाएगा, क्योंकि 200 ग्राम मतलब ऑलमोस्ट 15 से 20 मिनट, ओके। तो दोस्तों बेहद ही सिंपल डिज़ाइन है, इजी टू कैरी है, इसकी वजह से मैंने ये इसको लिया है। दोस्तों अभी इसके साथ में ये चार यूटेंसिल होल्डर भी आते हैं, तो इसको इस तरह से यहाँ पर जो खांचा है उसमें यहाँ पर ऐसे लगा देना होता है, तो ये रेडी हो गया। तो दोस्तों ये जो क्लिप है वो मैं एक हफ्ते के बाद में बना रहा हूँ, और मैंने उसको एक हफ्ते तक पूरी तरह से यूज़ किया और काफ़ी ज़बरदस्त इसका परफॉर्मेंस है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। और इसलिए दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे लाइट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले जो फास्ट बर्निंग मटेरियल है, जैसे कि मेरे केस में गोबर है सूखा हुआ, तो उसको हम लोग ऐसे ही सीधे रखेंगे, मतलब ये जो डीजल पे डाला हुआ साइड है वो ऊपर आएगा। अब दोस्तों हम लोग इसके अंदर आग लगा देंगे। अब दोस्तों छोटी छोटी टहनियाँ जो है इसको हम लोग डाल देंगे ऐसे अंदर। अब दोस्तों ये आग नेचुरली जल गई है, तो अभी हम लोग इसको पावर बैंक के जरिए मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ यहाँ पर, ताकि जो एयर है वो इसमें जा सके, ओके। तो अभी देखिए डायरेक्टली ये लो पे चल रहा है अभी यहाँ पे। अभी हम लोग इसके ऊपर चाय रख देंगे। तो दोस्तों बेहद ही सिंपल है एक्चुअली इसका जलाना। अब दोस्तों क्योंकि बारिश का सीज़न है तो इसकी वजह से जो टहनियाँ डाली वो थोड़ी सी गीली थी, मतलब पूरी तरह से आप देखिए आवाज़ नहीं आ रहा था उसका, तो इसीलिए दोस्तों मुझे गोबर का इस्तेमाल करना पड़ा। अदरवाइज़ अगर नॉर्मल सीज़न होता समर का या विंटर का, तो डायरेक्टली आप टहनियाँ डाल के फिर थोड़ा सा डीजल डाल के उसके ऊपर जला सकते हो। दोस्तों अभी आप ये फ्लेम को ऑब्जर्व कीजिए यहाँ पर, ये देखिए एग्जैक्टली बीच में ही लग रहा है, तो जो एयर है वो इधर उधर भाग नहीं रहा है, क्योंकि ऊपर के साइड से भी हवा निकल रही है ना, तो बीच में कॉन्सेंट्रेट कर रहा है एयर को। तो ये सबसे बेस्ट चीज़ है इसकी। तो आप खाना बनाने के लिए इसको आराम से यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं होगा इसमें। दोस्तों अभी दूध डालने का टाइम आ गया है।
दोस्तों मैंने स्पीड कंट्रोल करने के लिए इसको बंद कर दिया, तो वापस मैं इसको चालू कर देता हूँ। और अगर आपको स्पीड कंट्रोल करना है तो बस हाई लो कीजिए, अगर लो पे भी ज़्यादा होगा तो आपको बस वो पिन को निकाल देना है। दोस्तों चाय रेडी हो गया है अपना। तो, तो दोस्तों ये था सब कुछ सारथी बायोफ्लेम के इको स्टोव एक्सेल के बारे में। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। और दोस्तों इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में है, अमेजॉन की लिंक मैं दे दूंगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग और have a safe time. Bye bye.